दोस्तों, आज हम बात करने वाले thirteen cross twenty four house plan के, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, इसी मॉडल को डिस्कस करने वाले हैं। हमारे सब्सक्राइबर थे, उन्होंने कमेंट किया था अभी सात घंटे पहले अप्रॉक्स कि सर मुझे थर्टीन क्रॉस ट्वेंटी फोर का हाउस क्रिएट करके दीजिए, जिसमें आप बेडरूम, लेटरिन, बाथरूम, स्टेयर्स और किचन की व्यवस्था हो। तो उन्हीं के कहने में इस मॉडल को डिज़ाइन किया है, जैसा कि हमारा थंबनेल भी आपने देखा होगा और इस मॉडल को भी आप देख रहे होंगे। इसी को आज हम डिस्कस करेंगे, इसका ग्राउंड फ्लोर, फर्स्ट और सेकंड फ्लोर। अगर इसके फ्रंट लुक की बात करें तो आप देख पा रहे हो कि इसमें रेलिंग वगैरह सब कुछ डिज़ाइन किया है और ये थ्री साइड क्लोज्ड है, तीन तरफ आपके घर बने और फ्रंट में आपका रोड होगा और ये स्लोप है जहाँ से आप ऊपर जा पाएंगे। तो अभी अगर हम इसे जूम करते हैं तो ये मैक्सिमम जूम नहीं हो पाता है क्योंकि पेड़ है। चलो मैं इस पेड़ को रिमूव करूँगा, इसके बाद पूरा इसे जूम करके फर्स्ट ग्राउंड जो भी इसका स्टेयर्स अंदर का व्यू है सब कुछ दिखाने वाला हूँ। उससे पहले आपसे गुजारिश करेंगे, अगर आपने अभी तक small house plan को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर करें, साथ साथ बेल आइकन दबाएं, इससे मेरे आने वाले सभी वीडियो देख सकें। तो ये देखिए दोस्तों, मैंने जब से ये ट्री रिमूव कर दिया, अब आपको अगर हम जूम करते हैं तो आपको रियलिस्टिक व्यू देखने को मिलेगा। रेलिंग वगैरह कैसा आपको देखने को मिला जो ओरिजिनल में होगा वो आप सब देख पाएंगे। यहाँ पर रेलिंग जो डिज़ाइन की है ये दोस्तों ब्रिक्स की है, ईंटों की है। और यहाँ पर आप दो अगर सिंपल रेलिंग चाहते हैं तो ऐसा डिज़ाइन करें, अगर आप स्टील वगैरह का डिज़ाइन कराना चाहते हैं वो आप पे डिपेंड करता है। तो ये एक सिंपल सी रेलिंग है जो आपको देखने को मिल रही होगी, इसका टेक्सचर वगैरह आप सब देख पा रहे होंगे। और ये दोस्तों पीओपी के डिज़ाइन है, जो बीम है उसी पर आपका पीओपी का डिज़ाइन है, ये आप बनवाना चाहते हैं, ये सब सब चीज़ें आप पर डिपेंड करती हैं। तो सबसे पहले इसके हम ग्राउंड फ्लोर पर आपको ले चलेंगे। तो जैसे मैं ग्राउंड फ्लोर पे आता हूँ तो मैं ऐसे जूम कर देता हूँ आपको, जिसमें अच्छे से दिखे। तो ये तो दोस्तों फ्रंट में इसका रोड होगा, वहाँ से स्लोप होगा जहाँ से आप चढ़ पाएंगे। इसका मेन डोर है और ये एक विंडो है। जैसे आप एंट्री करते हैं तो सबसे पहले आपको मिल जाती है स्टेयर्स, जो कि ढाई फीट की है, जिससे आप अंदर से इस पर चढ़ेंगे और बाहर की तरफ आते हैं। उसी के नीचे स्पेस और साथ में बगल में भी आपको तीन फीट का स्पेस मिलता है। टोटल ये पाँच फीट का आप देख सकते हैं गैलरी टाइप का जो आप देख रहे हैं। इसके बाद अब एंट्री करते हैं तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको मिल जाता है किचन। किचन में मैंने फ्रंट में दोस्तों इसलिए बनाया है कि, कि अगर विंडो लगा होगा तो वेंटिलेशन की प्रॉब्लम नहीं होगी, आपका कोई भी सफोकेशन वगैरह नहीं होगा। तो इस विंडो से जो भी हवा वगैरह होगी पास हो जाएगी और अंदर से मैंने यहाँ पर डोर दिया है तो आप यहाँ से किचन एरिया में जा पाएंगे। अब हम बात करते हैं, ये आपका एक छोटा सा एरिया बचेगा, आंगन आप इसे मान लें या जो भी देखें, या डाइनिंग हॉल टाइप का, क्योंकि जगह बहुत ही कम है थर्टीन क्रॉस ट्वेंटी फोर में। और यहाँ पर जो आपका रूफ होगा, छत होगा, उसमें आप जाल यहाँ बीच में रखवाएंगे, इससे ऊपर से आपका रोशनी वगैरह आए, घर में कोई दिक्कत ना हो। सबसे कॉर्नर पे एक आपको बेडरूम दिया है और इस बेडरूम का साइज़ है नौ बाई नौ का, मात्र नौ बाई नौ का है, क्योंकि टोटल तेरह फीट है ये। और इसके बाद चार फीट बचता है और उसमें ये जो चौड़ाई की बात करें साढ़े आठ फीट है दोस्तों, नौ इसकी लंबाई है, तो साढ़े आठ बाई नौ का है। और इसके बाद जो ये जगह बचती है। यहाँ पर आपका लेटरिन और बाथरूम कंबाइंड है। हालाँकि छोटा सी है, लेकिन आपको लंबा लंबा एडजस्ट करना पड़ेगा क्योंकि और कहीं जगह नहीं है। अगर आप यहाँ लेटरिन बाथरूम बनाते हैं तो फिर आपका बीच में स्पेस आँगन वगैरह नहीं बनेगा। तो अगर आप ग्राउंड फ्लोर बनवाना चाहते हैं केवल तो एक कंप्लीट घर हो जाएगा जहाँ पर आपको room, kitchen, latrine, bathroom, stairs वगैरह मिल जाती हैं। अगर आप ग्राउंड फ्लोर पर हॉल रखना चाहते हैं तो आप इसे ऐसे छोड़ दें, ये कुछ भी ना बनाएँ। अब हम बात करेंगे इसके फर्स्ट फ्लोर की और स्टेयर्स की बात करें तो ढाई फीट का ही दोस्तों जीना रखें क्योंकि जगह कम है तो ढाई फीट में ढाई फीट का चौड़ाई होगा, लंबाई लगभग आपको 10 से 12 फीट रखना पड़ेगा, तभी आप ऊपर छत तक पहुँच पाएंगे। तो ये तो इसका ग्राउंड फ्लोर हो गया। अब हम बात करते हैं इसके फर्स्ट फ्लोर की। तो स्टेयर्स के माध्यम से जैसे आप फर्स्ट फ्लोर पर आएंगे तो आप दोस्तों यहाँ पर मैंने डोर नहीं दिया है, ये आप डिजाइनिंग देख रहे होंगे, क्योंकि जब आप चढ़ेंगे अगर थोड़ा सा पीछे जीना बनाएंगे तो आप यहाँ से एंट्री कर सकते हैं। थोड़ा सा मोड़ दें एक दो सीढ़ी तो आप इस वाले एरिया में डायरेक्ट आएंगे, अन्यथा आप डायरेक्ट बाउंड्री जो आपका रेलिंग होगा वहाँ पर आप एग्जिस्ट करेंगे आके। तो ये आप पे डिपेंड करता है, जब आप बनवाएं तो थोड़ा सा मैनेज करें, एक दो स्टेयर्स अगर आप इधर को मोड़ देंगे तो आप इस एरिया में आ जाएंगे और आप फिर इसके बाद पीछे आप जा पाएंगे। बेडरूम सेम टू सेम जो मैंने नीचे डिज़ाइन किया था और वही आपका ये किचन, लेटरिन और बाथरूम ये कंबाइंड है। यहाँ पर जो किचन था वो मैंने हटा दिया। अगर आप चाहें तो यहाँ पर एक रूम डिज़ाइन कर सकते हैं, वो रूम लेकिन आपको ढाई फीट अप्रॉक्स छज्जा है जो आपको वहाँ पर लेकर आना पड़ेगा, तभी आपका लगभग आठ फीट का चौड़ाई का लंबाई का रूम बन पाएगा। क्योंकि टोटल एरिया जो था आपका 24 था तो लगभग 10 फीट का यही आपका निकल जाता है, 14 फीट बचा। 14 फीट में अगर आप 4 फीट का रखेंगे तो ये बहुत ही छोटा रहता है, ये कम से कम 6 फीट का एरिया होना चाहिए, इसके बाद ही आप कोई रूम वगैरह भी डिज़ाइन कर सकता है। ये आपकी रिक्वायरमेंट पे डिपेंड करता है, अगर आप ओपन रखना चाहते हैं तो वो आप पे डिपेंड करता है, क्योंकि यहाँ पर अगर चीज़ें ओपन रहती हैं आपका रूम भले ही कम है लेकिन वेंटिलेशन की कोई प्रॉब्लम नहीं होता है। तो अब यहाँ पर ये आप जो स्टेयर्स ऊपर आए यहाँ पर आपको रेलिंग भी लगवानी पड़ेगी, क्योंकि यहाँ पर आप नीचे जाने की संभावनाएं रहती है। ये रेलिंग आप देख रहे होंगे लेकिन उल्टी साइड लगी है, ये रेलिंग आपकी इस साइड लगा आपको लगवानी पड़ेगी। तो ये फर्स्ट फ्लोर हो गया, ग्राउंड फ्लोर हो गया। हम रेलिंग की बात करें तो ढाई फुट का छज्जा बनाया है और इसमें ये रेलिंग पाइप और ब्रिक्स कंबाइंड करके क्रिएट किया है। ये दोस्तों जो आप लाइनिंग दे रहे हैं ये आपका डिजाइनिंग का पार्ट है। अगर आप इसे थोड़ा अच्छा देखना चाहते हैं तो आप ब्रिक्स वगैरह लगवा सकते हैं, स्टोन लगवा सकते हैं। और ये आपका बीम है जो कि बीम के ऊपर आपका पीओपी का डिजाइनिंग ये आप देख पा रहे होंगे। तो ये इसका फर्स्ट फ्लोर हो गया। अब हम बात करते हैं इसके लास्ट फ्लोर की। तो लास्ट फ्लोर पर दोस्तों मैंने कुछ भी डिजाइन नहीं किया है। चारों तरफ तीन से साढ़े तीन फीट का बाउंड्री और एक गुमटी जो कि आप स्टेयर्स आएगी ऊपर उसमें एग्जिस्ट कर पाएंगे और अपनी छत पर आ जाते हैं। इस पर अगर आप छत गुमटी बंद कराना चाहते हैं तो आप छत डाल दें और अपनी टंकी वगैरह यहाँ ऊपर रखवा सकते हैं। ये आपका पूरा रेलिंग देखने को मिलता है। दो से ढाई फीट का आप ढाई फीट ही वैसे रखें क्योंकि ज़्यादा लंबाई का फिर दिक्कत मिलता है, या फिर आप यहाँ पर स्टील लगवाएं वजन हो जाता है। और आपको बनवाते समय ये सब चीज़ें ध्यान देनी होती हैं कि आपको बीम है जो आगे निकलवानी आवश्यक होती है। अगर आप नहीं निकलवाते जो छज्जा होता है वो कभी ना कभी आपका नीचे झुकने की संभावनाएँ रहती हैं। तो ये सारी चीज़ें आप पे डिपेंड करती हैं। तो आप हमेशा हमारे चैनल से जुड़े रहें, मैं सजेशन देता रहता हूँ कैसे भी घर बनवाना हो। और आपका अगर कोई मॉडल क्रिएट करना चाहता है हमें कमेंट करके बता सकते हैं, या आप हमारी पेड सर्विस का भी यूज़ कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में आपको नंबर मिलेगा, हमारा व्हाट्सअप करें, वहाँ पर आपसे बात की जाएगी, आपके अकॉर्डिंग हाउस प्लान किया जाएगा जो भी चाहेंगे। लेकिन उसके वो आपका पेड सर्विस होगा दोस्तों, वहाँ पर फ्री वाले बंदे कोई भी कॉन्टैक्ट ना करें। तो जैसा भी आपको मॉडल लगा हो हमें कमेंट करके बताएं। अगर आपकी कोई रिक्वायरमेंट है तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। अगर आपने अभी तक small house plan को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लें। Thanks for watching.